जहीं दोस्तों, पिछले हपते मैंने एक बुक सम्री बनाई थी, जिसका नाम था मेनेजमेंट गुरू भगवान सिरी राम, जिसके ओथर डॉक्टर सुनिल जोगी हैं। इस सम्री में मैं आपके साथ स्री राम की तीन क्वालिटिया ही सेर कर पाया था। इसी बुक से स्री राम की और क्वालिटिया आपके साथ सेर करूँगा। अपना मित्र बना लेते हैं। उसको भरत के समान अपना भाई बताते हैं। सुग्रीब राज्य पाकर मित्र ध्रम भूल जाते हैं। मगर राम अपना मित्र ध्रम अंत तक निबाते हैं। वे सुग्रीब को अपने साथ पुस्वप भिमान में अईध्या लेते हैं। इसी परकार राम भिवीशन से अपने मित्रता निबाते हैं और उनकी मित्रता समय की कसोटी पर खरी उतरती है। रामन को मानने के बाद वोह लंका में अपने भाई लक्षमन और मंत्रियों से उनका रास्तिलक करवाते हैं। लंका पती रामन को मार कर वे लंका को जीत लेते हैं लेकिन वे अपने मित्र भिवीशन को राज्य सौप देते हैं। और अपात काल में उनके कंधों से कंधा मिलाकर साथ दिया। बानर वा भालू सिता की कोज में जा रहे हैं। तो बानर सेना में एक भी बानर ऐसा नहीं था जिससे राम ने मुलाकात कर उसकी कुसलता ना पुछी हो। जब सब बानर सिता की कोज की कारे से वापस आ जाते हैं तब भी राम सभी बानरों से भेट करते हैं। जब भी विशन सिरी राम के पास आका रक्षा कीजिये रक्षा कीजिये कहते हैं तो उनको दंडवत करते देख राम परसन होकर उड़ते हैं। और उनका स्वागत करके अपनी विशाल भुजाओं में बान कर उन्हें गले लगाया और अपने साथ बैठाया। इस परकार वे सभी को यथा योग्यमान देते हैं। जब स्रीराम अयोत्या लड़ते हैं तो वे पुस्वख विवान से उतरते ही गुरु चरणों में दोड़ कर गिर पड़ते हैं। जब गुरु वसिस्ट उनसे उनकी कुसल पूचते हैं तो स्रीराम कहते हैं आपकी दया से ही हमारी कुसलता है। फिर सभी ब्रामणों से मिलकर उनके चरणों में चुकाते हैं। भरत और सत्रुगन को गले लगाते हैं और अत्यंत प्रेम से माताओं से भीट करते हैं। इसके बाद यहों सोच कर कि माता के कई अतीत में की गए अपने कारे के प्रती बहुत लज्जित है। इसलिए सबसे पहले वे उनके महल में जाते हैं और उनको राजा द्वारा अपना पितामबर बिछा दिया। मुनियों को बैठने के लिए एक राजा द्वारा अपना पितामबर बिछा देना, रिस्पेक्ट देने की सबसे उची स्तिती है। प्रेना ले सकें तो हम छोड़ते जा रहे जीवन मुल्यों को दुबारा पा सकते हैं। कि सत्य का पालन करने में ही उन्होंने अपनी सारी लाइफ समर्पित करती वे ना तो अध्रम करते हैं और ना ही दुसरे को करने देते हैं अध्रम का नास करना ही उनकी लाइफ का हीम है उनके पिता राजा दसरत उनको 14 वर्ष का बनवास देते हैं वे पिता की आग्या का पाल को द्रम मानते हैं मुनिराज विस्वमित्र और अन्य मुनिगनों का यग्य राक्षस नश्ट कर देते थे विस्वमित्र अपने यग्य की रक्षा के लिए राम और लक्षमन को अपने साथ ले जाते हैं राम मुनियों का यग्य भंग करने वाले सुबाहू और अन्यरक्षोसों का वद करते हैं इस परकार वे यग्य की रक्षा करते हैं और मुनियों को निर्भय कर बन में दोवारा धरम की रक्षा करते हैं राम सत्य की प्रतिष्टा करने वाले हैं वे सुगरीब को बचन देते हैं कि वे बाली को मार कर उनका खोया हुआ राज्य वापस दिलाएंगे सुगरीब के बड़े भाई बाली ने अधरम से उनका राज्य चीन लिया था इसलिए वे बाली का बद करके किसकिंदा में धरम राज्य की अस्तापना करते हैं वे भी सन राम की सरण में आता है वे उसे लंका का राजा घोजित करते हैं उसका भाई रामन अधरम की नेती का फालन करके सिदा का अपहरन कर लाता है उसको दंड देकर धरम की अस्तापना करने के लिए वे उसका वद करते हैं स्री राम अपने जीवन में पकपक पर सत्य और दिल्डता से पालन करते हैं राष्टपिता महानमा गांधी भी सत्यवर्ती थे वे सत्य के रक्षा के लिए कस्टों को जीलने के लिए हमेशा तेयार रहते थे राम के सत्य और ध्रम जैसे मुल्यों को अपना कर हम अपनी लाइफ सत्यारनी के साथ ही दूसरों के सामने भी आदर्स पस्तुत कर सकते हैं हाला कि इस मार्क बर चलने पर बहुत सी कठनाया और कस्ट आएंगे यदि हम बिना धहरेक होए लगातार आगे बढ़ते रहेंगे तो आखिर जीत सत्य की ही होगी सत्यमेव जैते वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सेर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमली को कमेंट्स कीजिए अपने व्यूज अगर चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाएं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद